हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत है zila Vigyan में। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट सेशन अपना कवर करने वाले हैं, जिसके अंदर आज हम organic chemistry के बारे में हम बात करेंगे कि भैया organic chemistry को हम कैसे डील कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चों का अगर मैं बात करूं तो organic chemistry बहुत ज़्यादा वीक रहती है। तो अगर मैं आपसे इस वेटेज की बात करूं ना, तो organic chemistry से तकरीबन तकरीबन आपका 35% पोर्शन आपके IIT के अंदर आता है। अगर आप मेडिकल के अंदर आप फील्ड में जाएंगे तो आपका जो neet का पेपर होता है उसके अंदर भी 40% के आसपास, 30 से 40% के आसपास आपका ये आता है। अगर आप cbse में बात करें तो cbse के अंदर भी आपका 40% के आसपास organic chemistry आती है, 30 से 40%। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी organic chemistry, ये बात आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। और इसके अंदर बच्चों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। Organic chemistry की फर्स्ट शुरुआत आपकी क्लास 11 से होती है। तो पहले हम देखेंगे कि हमारे कोर्स में क्या-क्या चीज़ें हैं और इसके अंदर फिर हम क्या-क्या चीज़ें हमें पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर मैं organic chemistry के syllabus की बात करूँ ना आप लोगों से, तो पहले ही चीज़ आपके जो आपके पास आती है वो आता है आईयूपैक नॉमेनक्लेचर। अब आईयूपैक नॉमेनक्लेचर के अंदर आप क्या करते हैं, आप compounds के नाम बनाना सीखते हैं, ठीक है, जो आपने क्लास टेंथ के अंदर भी थोड़ा बहुत सीखा होता है और इलेवेंथ के अंदर आके आपकी ये टॉपिक आता है। उसके बाद आप आइसोमेरिज्म के बारे में सीखते हैं, स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म हो गया आपका, ज्योमेट्रिकल हो गया, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म हो गया, ये टॉपिक आपका क्लास इलेवेंथ में आता है। उसके बाद जर्नल organic chemistry 1, जिसके अंदर आप inductive effect, resonance effect, resomeric effect, mesomeric effect, electromeric effect और टॉटोमेरिज्म और ये सारी बातें आप इसके अंदर सीखते हैं। उसके बाद आगे चलें तो G O C two, general organic chemistry part 2, इसके अंदर आप सारी रिएक्शंस के बारे में सीखते हैं कि भैया हमारी रिएक्शंस क्या-क्या होती हैं। रिएक्शंस बेटा आपके अगर बात करूँ तो addition reaction, substitution reaction, nucleophilic reaction, ये सारे रिएक्शंस आपकी इसके अंदर आती हैं, ठीक है। फिर आपकी हाइड्रोकार्बन्स आता है, जिसके अंदर आप एल्केन, एल्कीन, एल्काइंस के बारे में आप सीखते हैं, इनकी आपकी की प्रिपरेशन कैसी होती है, फिर इनसे compounds कौन कौन से बनते हैं, फिर इनकी रिएक्शन कौन कौन सी होती है, आप ये बात सीखते हैं। उसके बाद आपके एल्काइल हैलाइड्स, आपके फिर alcohol, phenol and ether, aldehyde ketone और इसके साथ में carboxylic acid and then nitrogen containing compound. तो ये लास्ट के जो चार चैप्टर हैं ये कार्बोक्सिलिक एसिड इसी के साथ है, तो ये आप class 12th में सीखते हैं। और जो स्टार्टिंग वाले पोर्शन है ये आपको क्लास इलेवेंथ में करा दिए जाते हैं। बट I know काफ़ी स्कूलों में काफ़ी जगहों पे ये चीज़ें नहीं कराई जाती हैं और आप लोगों का भी organic chemistry में इतना इंटरेस्ट नहीं बना होता है, तो आप ये चीज़ें करना भूल जाते हो। खामियाजा आपको class 12th के अंदर भुगतना पड़ता है, जो आपकी organic chemistry बच्चों को बिल्कुल समझ में नहीं आती। अगर मैं आपको खुद बोलूं कि आज भैया आप क्या नाम है, मान लीजिए किसी बच्चे का जन्म हुआ है और आप उसको उठाते ही साइकिल के ऊपर बैठा रहते हैं कि भैया जा तू साइकिल चलाना सीख, तो वो नहीं चला पाएगा। क्यों नहीं चला पाएगा? क्योंकि उसको चलना ही नहीं आता।
अगर आप धीरे धीरे आप पहले आप क्या करेंगे, बच्चे को चलाना सिखाएंगे, चलने के बाद आप साइकिल पे बैठाएंगे, ठीक है। बच्चा चलने में तीन चार बार गिरेगा, उठेगा। तो बेटा ये चीज़ आपकी organic chemistry के साथ है। अगर आपको बेसिक ही नहीं आता organic chemistry का तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। बेसिक के अंदर जनरल ऑर्गेनिक जीओसी वन और जीओसी टू तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइसोमेरिज्म आप सिर्फ टॉटोमेरिज्म सीख लें तो भी आप छोड़ छोड़ सकते हैं। आईयूपैक नेमिंग भी बीच में हल्का फुल्का आपको कराया जा सकता है, कुछ ही नेमिंग के रूल्स हैं। बट जीओसी वन और GOC two, inductive effect, isomeric effect आपके, और electromeric effect, resonance, orthomeric, acidic strength, basic strength, अगर ये चीज़ें आपने नहीं सीखी क्लास इलेवेंथ में तो बेटा ट्वेल्थ में दिक्कत करेंगी। Organic chemistry में आप फुल मार्क्स नहीं ला सकते। अगर आप organic chemistry में फुल नहीं लाए तो पूरे केमिस्ट्री में भी नहीं आ सकते। और ये आपका ऐसा नहीं है कि आपके IIT के पोर्शन में आता है, नहीं, CBSE के अंदर भी आता है। तो एक बार मैं आपको syllabus बता देता हूँ कि देखो syllabus क्या क्या है, फिर आप क्या क्या कैसे कैसे आप अपनी organic chemistry को बिल्ड कर सकते हैं उनकी बात करते हैं। तो आप आईयूपैक नॉमेनक्लेचर जब आप पढ़ते हैं तो इसके अंदर क्या आते हैं, आपके रूल्स आते हैं, naming of open chain, cyclic compound जो आपके ऐसे compounds होते हैं, और एरोमेटिक कंपाउंड, बेंजीन हो गया आपका, टाउलिन हो गया, ठीक है, एसिटोफिनोन हो गया, इन सब की आप सारे की नेमिंग सीखते हैं कि ये कैसी आपकी नेमिंग आती है। एक कॉमन नेमिंग होती है और एक आईयूपैक नेमिंग होती है, तो दोनों की नेमिंग सीखते हैं। इसके अंदर जनरली आपके IIT के अंदर इस वाले टाइप के कंपाउंड आते हैं कि बताओ यहाँ पे आपने सी एल लगा दिया, यहाँ पे आपने कुछ और लगा दिया, ऐसे आपने करके यहाँ एफ लगा दिया, ऐसे compounds आपके जनरली IIT के अंदर देखने मिलते हैं। अगर मैं ऐसा कंपाउंड दे दूँ और बोलूँ इसकी नॉमेनक्लेचर करूँ तो शायद ही कोई बच्चा इसकी कर पाए, ठीक है। तो ये नॉमेनक्लेचर वाला पार्ट आपको आना चाहिए। देन आइसोमेरिज्म, देखो आइसोमेरिज्म के अंदर कितनी बड़ी लिस्ट है। बेसिक आइसोमेरिज्म आना चाहिए, structural, optical, D N N R S rule, enantiomers, identical, racemic mixture, meso compound, epimers, ठीक है। और ये सारे कंफर्मेटरी टेस्ट, कंफर्मेटरी टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये D L N I S वाला, I N enantiomers वाला, स्ट्रक्चरल आइसोमर, ऑप्टिकल isomers. तो बेटा ये अपने ही आप अपने आप में ना एक बहुत बड़ा टॉपिक है आइसोमेरिज्म, और इसके अंदर ये छोटे छोटे टॉपिक्स भी बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स हैं। आपको क्लास इलेवेंथ में ये बातें सिखाई जाती हैं, बट आप वहाँ पे नहीं सुनते हो तो इसका खामियाजा आपको ट्वेल्थ में भुगतना पड़ता है। अगर आप ये चीज़ें छोड़ देते हो एक बार के लिए तो आपका ट्वेल्थ में काम चल जाएगा, इनसे ज़्यादा आपका कुछ ट्वेल्थ का लिंक नहीं है। बट हाँ, अगर IIT के अंदर आपको जाना है और आपको एंट्रेंस एग्जाम देने हैं किसी इंजीनियरिंग के, तो भैया ये ज़रूर पूछे जाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि आप इसको इग्नोर कर सकते हो, कभी भी आप इग्नोर नहीं कर सकते, ठीक है। आगे चलते हैं, जनरल organic chemistry वन, ये आपको आना ज़रूरी है। अगर आपको ये नहीं आया तो आप class 12th का CBSE तो एटलीस्ट नहीं कर पाओगे। इसके अंदर क्या क्या है, रेजोनेंस है, स्टेबिलिटी ऑफ रेजोनेंस स्ट्रक्चर, कि भैया कौन आपके इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होते हैं, कौन आपके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग होते हैं, कौन आपको ऑर्थो पैरा इफेक्ट दिखाते हैं, कौन आपका मेटा इफेक्ट दिखाते हैं, तो ये वाले हो गए। उन्हीं के बेसिस पे एसिडिक स्ट्रेंथ, बेसिक स्ट्रेंथ, बेटा एसिडिक स्ट्रेंथ और बेसिक स्ट्रेंथ से मैं अगर बताऊँ ना, आज तक IIT का एक पेपर नहीं बना जहाँ से ये क्वेश्चन आपका यहाँ से एसिडिक और बेसिक से क्वेश्चन ना डालते हो। इवन IIT, आप IIT कौन सी बात कर रहा हूँ मैं, जेई, आप जेई छोड़ दो, IIT आप जैम निकाल लो जो आपके एमएससी लेवल के लिए होता है। इवन यहाँ तक भी आपके यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। बेसिक सेम है, बेसिक कोई अलग नहीं है, ठीक है। इसके अंदर ऑर्थो इफेक्ट हो गया आपका, फिर आपका एस I R इफेक्ट होता है, स्टेरिक इनहिबिशन इन रेजोनेंस, और फिर प्रोटोनेशन वाला एस I P इफेक्ट, ये इफेक्ट्स भी आपके हैं, ठीक है। हालांकि आपको ये पढ़ाए नहीं जाते हैं बट एक्चुअल में होते हैं। फिर एरोमेटिसिटी की, आप एरोमेटिसिटी की एप्लीकेशन की कहाँ पे आपकी क्या होता है, फिर inductive effect, hyper conjugation, tautomerism, और इसके साथ आपका इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट भी आएगा, मेसोमेरिक इफेक्ट होता है जिसको आप बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें बेटा जी ओ सी वन में आती है। जी ओ सी टू वन में बात करो तो सॉल्वेंट, प्रोटिक सॉल्वेंट होता है, ए प्रोटिक सॉल्वेंट्स होते हैं, सॉल्वेंट की केमिस्ट्री अलग होती है, इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल, ये आपके ट्वेल्थ के अंदर CBSE का पार्ट है। रिएक्शंस कौन कौन सी होती है, एडिशन रिएक्शन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अगर मैं एडिशन की बात करूँ तो electrophilic addition reaction E A R, nucleophilic addition reaction, Friedel Craft addition reaction, फिर सब्स्टिट्यूशन में आ गई E S R, N S R, F R S R, Friedel Craft alkyl substitution reaction, फिर E one E two elimination reaction जिसके अंदर आपका मार्कोनिफ रूल लगता है। मार्कोनिफ रूल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इलेवेंथ क्लास में बहुत डिटेल आपको दिया हुआ है। फिर स्टीरियो केमिस्ट्री, ओहो S N one S N two, ये वाली बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं बात करूं तो इन रिएक्शंस के अंदर भी आपकी एक एस एन आई टाइप की रिएक्शन भी होती है जो आपके कोर्स में नहीं है, बट IIT का ऐसा कुछ एग्जाम नहीं बनता कि जहाँ से यहाँ से क्वेश्चन ना आए। तो काफ़ी चीज़ें हैं CBSE और IIT के बीच में आपकी थोड़ी बहुत डिफरेंस है, पर जनरली आपका सेम रहता है, ठीक है। हाइड्रोकार्बन्स के अंदर एल्केन, एल्कीन्स, एल्काइंस, तो इनके अंदर भी है, इसकी रिएक्शन कैसी होती है, Wurtz Fittig reaction, substitution reaction, ठीक है, इनसे आपकी प्रिपरेशन होती है। फिर इनकी काफ़ी रिएक्शंस होती हैं, कैसे अल्कोहल बनाया जाता है, क्या बनाया जाता है, क्या रिडक्शन, क्या ऑक्सीडेशन, इन तीनों के बारे में आपकी मेन है जो आप क्लास इलेवेंथ के अंदर पढ़ें। और फिर Class 12 के अंदर तो ये पांच चीज़ें अपनी हैं ही। तो अगर मैं कुल मिला के आपको बोलूँ तो अगर आपको इस ट्वेल्थ के यहाँ पे केमिस्ट्री पे पहुँचना है तो आपको क्या-क्या आना चाहिए। आपको जो भी मैंने टॉपिक जी ओ सी वन में बताए, जी ओ सी टू में बताए मैंने आपको, ये टॉपिक तो आपको आने ही चाहिए। अगर ये टॉपिक नहीं आए तो आप organic chemistry को रटोगे, समझोगे नहीं। Organic chemistry मैंने मोस्टली बच्चों को देखा है जो रटते हैं बार बार, समझते नहीं है, और जो लोग नहीं समझते उनकी यही दिक्कत होती है। समझ में आ गया? तो आपको ये दोनों टॉपिक बहुत अच्छे से आने चाहिए। अब मैं आपको इतनी ऑर्गेनिक के बारे में क्यों बता पा रहा हूँ, because I have been working with many renowned IIT coaching centers जो मैं आपको बता पा रहा हूँ इन सब के अपने एक्सपीरियंस से, और यही मैं वहाँ पे मेनली आपके organic chemistry को डील करता था। और यही सारे टॉपिक्स बेटा मैं आपको बहुत डिटेल में करा सकता हूँ, ए टू जेड। अगर मैं आपसे बात करूँ तो मैं गारंटी लेता हूँ कि हंड्रेड परसेंट अगर मैंने आपको करा दिया ना तो point point zero point zero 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 one ऐसा परसेंट ऐसा क्वेश्चन होगा जो आपके इन टॉपिक से बाहर जाएगा। कोई टॉपिक से यहाँ से बाहर क्वेश्चन आपका नहीं जाएगा अगर मैंने आपको ये सारी चीज़ें पढ़ा दी, ठीक है। अब क्या क्या सर हम फॉलो कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हम करें। अच्छा, एक बेटा ये फार्मूला शीट, ये फार्मूला शीट पे बहुत फोकस करना होता है। लास्ट टाइम पे आप पूरे रजिस्टर उठा के नहीं देख सकते कि हम रट्टा मारने बैठे हैं, पूरा पढ़ने बैठे हैं, सर इसमें ये होता है, इसमें नहीं होता है। तो आपको रिएक्शन याद होनी चाहिए कि भैया हेलो एल्केन से कैसी आपकी रिएक्शन बन सकती है, अल्कोहल से आप कैसे यहाँ पहुँच सकते हो। तो ये आपको ये मैं बनाना सिखाऊंगा कि ये कैसे बनता है, ठीक है, और आपको मैं प्रोवाइड भी कराऊंगा। अब हम क्वेश्चन आ गया कि how to prepare organic chemistry. तो यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, तो आप उन पॉइंट्स को आप देखिएगा। फर्स्ट पॉइंट क्या है, बिल्ड अ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन। जब मैंने बताया कि अगर आपकी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग नहीं होगी तो आप ऊपर नहीं बढ़ सकते। अगर आप मक, कोई मकान बना रहे हो और उसकी आपने नींव ही स्ट्रॉन्ग नहीं रखी तो ऊपर का मकान क्या बनेगा, पूरा मकान ढह जाएगा। तो आपको फाउंडेशन, अपनी नींव बहुत स्ट्रॉन्ग रखनी पड़ेगी, और वो कैसी होगी, जब तक आप बेसिक कॉन्सेप्ट्स को नहीं अच्छे से रिवाइज करेंगे और सीखेंगे तब तक पॉसिबल नहीं है। दूसरी टाइम में बात करूं, फोकस ऑन अंडरस्टैंडिंग। आप रिएक्शंस कब तक रटोगे, बहुत सारी रिएक्शंस है, मैं अगर थोड़ा सा इधर उधर हटा दूंगा तो आपको रिएक्शंस कब तक रटोगे, बहुत रिएक्शंस बन सकती हैं। तो आप कॉमन अंडरस्टैंडिंग पे फोकस करो कि भैया हम कॉमन चीज़ें जो आपकी हो रही हैं, आप रटो मत, अंडरस्टैंड करो कि भैया कि ये चीज़ हो रही है तो इसके पीछे रीज़न क्या रहा होगा, ठीक है। अगला, नो वाई समथिंग हैपेंस। अगर ये चीज़ हो रही है, मैंने कहा कि भैया इसके अंदर ये रिएक्शन में ऐसे जा रहा है और ऐसे निकल रहा है, तो आप पूछो सर ऐसा हुआ क्यों, उसके पीछे ज़रूर कोई मैकेनिज्म रहा होगा, वो मैकेनिज्म से आपकी बनती है। अगर मैं डायरेक्टली हर चीज़ रिएक्शन लिखवाऊंगा तो आप नहीं कर पाओगे। तो हर चीज़ के पीछे रीज़न है। कोई भी चीज़ अगर आपके सामने लिखी है तो बेटा ऐसे नहीं लिखी है, उसके पीछे कोई ना कोई प्रॉपर रीज़न रहा होगा, और वो रीज़न क्या है वो आपको जानना है। जब तक आप ये नहीं पूछोगे अपने आप से कि ये वाई क्यों हो रहा है ये, तब तक बेटा वो काम नहीं चलेगा आपका, ठीक है। आगे अगर बेटा कई बार होता है ना कि जैसे आप लगता है कि यार ये चीज़ भूल रहा हूँ मैं, ये चीज़ भूल रहा हूँ, तो it's better to write it down. चीज़ों को लिख लो, जितना ज़्यादा चीज़ों को लिखोगे उतना आपके लिए बेटर याद रहेगा। आप चीज़ों को लिख के याद करो, अगर आपको याद नहीं हो रही, चीज़ें भूल रहे हो आप तो, ठीक है। अगला पॉइंट, अगर प्रैक्टिस ज़्यादा करो। अगर आपने सारे कॉन्सेप्ट पढ़ लिए बट उनको आप अप्लाई करना नहीं सीख पाए तो वेस्ट है।
आपको मैंने चीज़ें पढ़ा दी और आप उन फॉर्मूले को अगर आप न्यूमेरिकल्स के अंदर अप्लाई नहीं करना सीख पाए तो वेस्ट है। मैंने कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए आपको और उन कॉन्सेप्ट को आप क्वेश्चन में अप्लाई नहीं करना पड़ पाए तो वो भी वेस्ट है। तो यानी कॉन्सेप्ट सीखो और उन कॉन्सेप्ट की एप्लीकेशन आप क्वेश्चंस में लगाना सीखो कि भैया हम कैसे लगा सकते हैं। अगला पॉइंट, एक अगर मान लो कि अगर आपने कोई टेस्ट दिया या कोई क्वेश्चन सॉल्व करा, तो अगर आपको कोई क्वेश्चन गलत हुआ रेगुलर टेस्ट में भी, तो उस क्वेश्चन को मार्क करो और एक नोटबुक बना लो जो आपकी गलती की होती है, उसमें नोट डाउन कर लो। और नेक्स्ट टाइम जब आप एग्जाम में जा रहे हो तो उससे पहले उस क्वेश्चन को देख लो कि हाँ भैया ये वाली मेरी गलती थी, तो आपकी गलती होने का चांस बहुत कम हो जाता है। ठीक है, तो एक नोटबुक अपनी मिस्टेक्स की ज़रूर बनाओ। दूसरी चीज़ कि अगर मैं कोई चीज़ कह रहा हूँ कि बेटा ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी जाती है, तो उसके ऊपर स्टार मार्क लगा लो या फिर इंपॉर्टेंट लिख लो, कुछ भी लिख लो, क्योंकि अगर मैं कोई चीज़ बता रहा हूँ तो एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि ये चीज़ आती ही आती है। अगर मैं कोई चीज़ एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ तो भैया वहीं उसको मार्क कर लो कि जब तक आप करो और अगली बार रिवाइज करो तो अगर वो स्टार मार्क दिखे तो उसको दो बार एक बार देख जाओ, अच्छे से देख जाओ कि भैया ये चीज़ मिल सकती है और यकीनन आपको एग्जाम्स में मिलेगी। अगला पॉइंट कि बेटा आप जो रिएक्शंस मैंने बताया कि आप रिएक्शंस करो तो एग्जाम्पल के साथ ना आप मैकेनिज्म भी पढ़ो, सिर्फ रटते मत रहो चीज़ों को। जब तक आप मैकेनिज्म नहीं पढ़ोगे जब तक आपके लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, अब सर बुक्स कौन कौन सी फॉलो कर सकते हैं? तो अगर मैं अपनी बात करूँ ना कि आपको CBSE के लिए क्या चाहिए, तो CBSE के लिए क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक बहुत है और ट्वेल्थ की बुक मोर देन सफिशिएंट है। ट्वेल्थ की बुक ठीक, और प्लस जो मैं आपको यहाँ पे नोट्स दूंगा या फिर मैं नोट जो आपको कराऊंगा वो मेरे नोट्स के बाहर बेटा आपको IIT का, आप किसी भी एंट्रेंस एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि मैंने जो अगर मैं बताऊं जैसे क्लेडन है, क्लेडन organic chemistry के लिए बहुत अच्छी बुक, मतलब गीता बोली जाती है organic chemistry की, इतनी मोटी बुक है कम से कम, मैंने वो पढ़ी है बेटा आप उसके लिए। इंडियन ऑथर्स बहुत गंदा लिखते हैं, बहुत बेकार बातें लिखते हैं। अगर आप फॉरेन ऑथर्स की बात करोगे तो वो बहुत अच्छी चीज़ लिखते हैं। अगर आप नॉर्मल प्रदीप और ऐसी अपनी छोटी छोटी बुक उठाने लग जाओगे तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं है, उसमें अच्छी बातें नहीं लिखी हैं। हालांकि ट्वेल्थ पास करने के लिए बहुत अच्छी बुक है, बट आगे जाने के लिए वो अच्छी नहीं है क्योंकि कॉन्सेप्ट्स नहीं है उनमें। अगर मैं बात करूँ organic chemistry की तो organic chemistry Morrison and Boyd, ये भी एक बहुत अच्छी बुक है। ठीक है, ओपी टंडन, ओपी टंडन सर की भी बहुत अच्छी बुक आती है। अरिहंत की ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस के लिए, अगर कोई IIT के लिए है तो ऑब्जेक्टिव के लिए अरिहंत उठा ले, बेस्ट बुक है। ठीक है, नोट्स पढ़ो, क्या करना है आपको, नोट्स पढ़ो, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी से चीज़ें देखी और प्रैक्टिस पे पहुंच गए, खत्म बात। बाकी अब बच्चे कहते हैं कि सर हमें बुक बता दो, बुक बता दो, बार बार मेरे पीछे मैं कहाँ भी पढ़ाता हूँ वहीं आके सर हमें organic chemistry स्ट्रॉन्ग करनी है, हमें IIT में जाना है, सर आपकी हिस्ट्री स्ट्रॉन्ग है, आपने कैसे करी, सर हमें ये बता दो। तो बताने को तो मैं पचास साठ बुक बता दूँ, ये लोग कैलेडन खरीद लो, ये खरीद लो, वो खरीद लो। अब तुम लेके रहो, बैठे रहो, बैठे रहो, अब तुम्हें पता ही नहीं वो पढ़नी कैसे, क्योंकि फॉरेन ऑथर की लैंग्वेज बहुत हार्ड होती है। अगर आपको बेसिक चीज़ें नहीं पता तो आप वहाँ तक नहीं पहुँच सकते, उसको नहीं पढ़ सकते, वो कहना क्या चाहते हैं आप वो अंडरस्टैंड नहीं कर सकते।
ठीक है, ये चीज़ें आपके बारे में थी। तो जो पॉइंट्स थे मैंने आपको सारे पॉइंट्स यहाँ पे करा दिए, ठीक है, आपको मैंने सारा syllabus बता दिया है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, मैं आपको यहाँ पे क्या कराने वाला हूँ, मैं आपको जर्नल organic chemistry स्टार्ट कराने वाला हूँ, जीओसी। आई होप आइसोमेरिज्म और जो आपके आईयूपैक नेमिंग है वो आपको ऑलरेडी आती होगी, नहीं आती होगी तो आप कमेंट सेक्शन में आप जो बोलोगे मैं वो स्टार्ट करा दूंगा, बट मेरा मन है कि मैं आपको जीओसी स्टार्ट कराऊँ, क्योंकि आप आज से पहले आपने जीओसी इस लेवल की कभी नहीं पढ़ी होगी, कि कहीं पे भी नहीं पढ़ी होगी। आप किसी भी टीचर को उठा के देख लीजिए, मैं किसी की वो नहीं कह रहा, बट मैं अपनी बात कर रहा हूँ, तो जो मैं कराऊंगा ना उससे आपको डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो हम ऑर्गेनिक जीओसी स्टार्ट करेंगे, बट आप जो बोलोगे कमेंट सेक्शन में आप वो हम स्टार्ट कर देंगे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आई आई वांट कि मैं जीओसी आपके साथ स्टार्ट कराऊं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और जो मैंने पॉइंट्स बताए हैं तो आपको अच्छे लगे हो, तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताना कि आपको आपके लिए हेल्पफुल थी कि नहीं थी। अगर थी तो भी बताओ, अगर नहीं थी तो भी बताओ, पॉजिटिव नेगेटिव जैसा लगे आप वो चीज़ें बताओ, एटलीस्ट बताओ so that I can know कि आप मेरी वीडियोस देख रहे हो और आपको अच्छा लग रहा है, ठीक है। थैंक यू सो मच, आपने वीडियो को देखा। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, क्योंकि organic chemistry से बहुत बच्चे परेशान हैं, ठीक है। फिर हम जल्दी से मिलते हैं आपके साथ। Thank you so much, take care.